नमस्कार प्यारे बच्चों, मेरा नाम अभिषेक है और आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ यूनिट लास्ट जो यूनिट है उसमें जो भी ऑल ओवर टॉपिक है। देखो यहाँ पे हमने आपको कंटेंट्स दिखा रखा है, introduction, tourism resources and types of tourism resources, ये दोनों टॉपिक मैं आपको बताऊंगा। इसके बाद भिन्न भिन्न प्रकार के जो Tourism प्रोडक्ट थे और उनके बारे में जो भी जानकारी थी ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। तो अब मैं आपको स्टार्टिंग स्टेज जो है यानी कि Tourism resources क्या होता है इसके बारे में बताऊंगा। देखो बच्चों यहाँ पे लिखा है रिसोर्सेज मतलब संसाधन, भिन्न भिन्न प्रकार के जो संसाधन होते हैं उनको मिलाकर Tourism प्रोडक्ट का निर्माण होता है। तो पर्यटन स्थल पर कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनकी ज़रूरत होती है और जिससे पर्यटन संबंधी एक्टिविटीज़ को किया जाता है, उसी चीज़ों को यहाँ पे दर्शाया गया है। वही Tourism resources हैं जो भी फिज़िकल यानी शारीरिक और सांस्कृतिक चीज़ों को मिलाकर एक अच्छे पर्यटन स्थल का निर्माण होता है। इसके अंतर्गत मेन जो टॉपिक है मैं इसमें आपको बताना चाहूँगा, ये लिखा है people travel to appreciate and experience the unique resources possessed by a place. Tourism is dependent upon the attractive power of these resources. भिन्न भिन्न प्रकार के जो भी पर्यटन संबंधी संसाधन हैं उनको मिलाकर पर्यटक जो होते हैं वो उस पर्यटन स्थल को अप्रिशिएट करते हैं, उस जगह का एक्सपीरियंस लेते हैं, एक यूनिकनेस और क्वालिटी उस पर्यटन स्थल की बढ़ती है, उस प्लेस और डेस्टिनेशन की जानकारी लोग लेते हैं। तो रिसोर्सेज बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है जिसकी मदद से पर्यटन संबंधी गतिविधि में एक महत्वपूर्ण योगदान मिल रहा है Tourism resources की मदद से। इधर लिखा है बच्चों कि these resources used in tourism industry are called tourism resources. यानी जिन जिन प्रकार के भी रिसोर्सेज हैं उन्हें हम आगे बताने वाले हैं, उन सभी चीज़ों को मिलाकर हम Tourism resources कहते हैं। जो भी चीज़ें, मूल्यवान चीज़ें, जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें पर्यटन स्थल पर अवेलेबल होती हैं उन चीज़ों को Tourism resources कहा जाता है और उसकी मदद से ही Tourism इंडस्ट्री एक महत्वपूर्ण योगदान दे रही है घूमने से संबंधित। Tourism resources form the most essential element of tourism product. Tourism product जो है उसका बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है Tourism resources.
इसके बाद लिखा है tourism resources are present at tourist destination. जी हाँ, जैसा कि मैंने आपको बताया, पर्यटन स्थल पर Tourism resources प्रेजेंट रहता है, वहाँ पे रहता है Tourism resources जहाँ पर पर्यटन स्थल है। Tourism resources should reflect the destination uniqueness. Unique quality जो है किसी पर्यटन स्थल की, उसे Tourism resources ही डिनोट करता है, उसी को दर्शाता है। Destination should be developed keeping the authenticity of the area intact. जो भी पर्यटन स्थल है उसकी जो भी जहाँ विकास हो रहा है उस पर्यटन स्थल पर, उस पर्यटन स्थल से संबंधित जितनी भी क्रियाविधि, जितनी भी एक्टिविटीज़ की जा रही हैं, वो सारी चीज़ें जो हैं उसमें Tourism resources का होना आवश्यक है। वो एरिया पर निर्भर करता है कि वो किस क्षेत्र में पर्यटन स्थल है। तो इसी के अकॉर्डिंग आज हम आपको बता रहे हैं कि भिन्न भिन्न प्रकार के Tourism resources कौन-कौन से हैं। तो अगर वो आप जान लोगे तो बहुत ही आसानी से इसके बारे में समझ लोगे कि एक्चुअल में पर्यटन संसाधन क्या होते हैं। ठीक है, तो अभी मैं उसके पहले आपको ये बता देना चाहता हूँ कि कभी भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि टूरिस्ट डेस्टिनेशन किसे कहते हैं, यानी पर्यटन स्थल जो है, पर्यटन संबंधी एक्टिविटीज़ जहाँ पे हो रही हैं, टूरिस्ट डेस्टिनेशन, उसकी डेफिनेशन क्या लिखोगे आप अगर कोई पूछ दिया आपसे तो, तो आप लिखोगे इट इज़ द प्लेस, ये एक ऐसा स्थल है, ब्रैकेट में वो सिटी भी हो सकता है, स्टेट भी हो सकता है, राज्य हो सकता है, कोई देश हो सकता है, कोई रीजन हो सकता है, है ना। तो it is the place which offers tourism product to the tourist. ये एक ऐसी प्लेस है, एक ऐसी जगह है जो कि Tourism संबंधी प्रोडक्ट टूरिस्ट को प्रदान करता है। ठीक है, ये एक ऐसी प्लेस है, एक ऐसी जगह है जो कि Tourism प्रोडक्ट संबंधी ऑफर्स जो हैं, लोगों को घूमने का जो ज़रिया है, जो एक महत्वपूर्ण मार्ग है घूमने का संबंधी। अगर कोई किसी पर्यटन स्थल पर घूमना चाहे, ताजमहल घूमना चाहे, तो वो उनका टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। वो किसी भी प्लेस, किसी भी सिटी या किसी कंट्री में हो सकता है। ठीक है, तो उसे हम टूरिस्ट डेस्टिनेशन कहते हैं। अब टाइप्स ऑफ Tourism resources पे आते हैं।
Tourism resources can broadly be classified into two groups which can be further divided to understand tourism resources better. अच्छे तरह से Tourism resources समझना है तो उनके टाइप्स ऑफ Tourism resources जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो इनके जो भिन्न भिन्न प्रकार के ग्रुप्स हैं उसे भिन्न भिन्न कैटेगरीज में बांटा गया है। सबसे पहली कैटेगरी है Natural Resources यानी प्राकृतिक संसाधन। प्राकृतिक संसाधन जितने भी हैं उनको मिलाकर उनके भी कई प्रकार हैं। प्राकृतिक संसाधन यानी प्रकृति ने जो चीज़ों को बनाया है उसे हम लोग Natural Resources कहते हैं। तो उन सभी चीज़ों को यहाँ पे भिन्न भिन्न प्रकार से दर्शाया गया है। उसकी फ़ोटोज़ भी बनाई है, यहाँ पे देख सकते हो आप। एक साइड पे वेस्ट बंगाल का एक बहुत ही बढ़िया पर्यटन स्थल आपको दिखाई दे रहा है, माउंटेन का कितना अच्छा व्यू दिखाई दे रहा है। और दूसरे साइड एग्रीकल्चरल फील्ड है, वो आपके कश्मीर की वादियाँ हैं। ये जो दो भिन्न भिन्न प्रकार के पर्यटन स्थलों को डिनोट कर रहे हैं, ठीक है। अब ये देखिए इनकी क्वालिटी क्या है, ये किस लिए जाना जा रहा है। ये प्राकृतिक संसाधन है, इसे मानव ने नहीं बनाया है, इसका मानव, इसमें मानव का योगदान नहीं है, इसको प्रकृति ने बनाया। तो प्रकृति को जिसने बनाया है वो सारी चीज़ें आ रही हैं Natural Resources यानी प्राकृतिक संसाधन। अब उसके बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। सबसे प्रथम पॉइंट है क्लाइमेट, जलवायु। जलवायु का होना आवश्यक है, वो एरिया पर निर्भर करता है। जलवायु से आकर्षित होकर किसी पर्यटन स्थल पर पर्यटक जाते हैं तो वो सारी चीज़ें Natural Resources के पार्ट क्लाइमेट में आ जाता है, ठीक है। क्लाइमेट जो है ये एक पर्यटन संबंधी संसाधन है, प्रकृति का संसाधन का एक उदाहरण है, इसका एक पार्ट है। तो ये जो पर्यटन स्थल है इन सभी जगहों के जैसे जितने भी ऑल ओवर पर्यटन स्थल प्रकृति के द्वारा बनाए गए हैं वो जलवायु के कारण, जलवायु को देखकर पर्यटक आकर्षित हो जाते हैं और उस पर्यटन स्थल पर जाना पसंद करते हैं। वो सारी चीज़ें आपकी Natural Resources के क्लाइमेट वाले पार्ट में आ जाएंगे, ठीक है। लोकेशन की वजह से यहाँ लिखा है location with warm and sunny winters are high demand by people. अब लोग वार्म और सनी विंटर्स क्लाइमेट के कारण पर्यटन स्थलों पर जाकर घूम रहे हैं। वार्म एंड सनी विंटर के कारण पर्वतों पर जाकर भिन्न-भिन्न प्रकार की जो भी एक्टिविटीज़ पर्यटक किया करते हैं उसमें जो स्नोई माउंटेन्स हैं, ठंडा वातावरण है, क्लाइमेट डिफरेंट है, लंबे समय के अंतराल के वजह से वो पर्यटक संबंधी जितनी भी लोकेशन है वो सभी फेमस टूरिस्ट अट्रैक्शन हो जाती हैं, उनकी इम्पोर्टेंस बढ़ जाती है ओनली फॉर क्लाइमेट, क्लाइमेट के कारण। अब लोग यहाँ पे लिखा गया है कि हिमालयाज़ में कौन-कौन भिन्न-भिन्न प्रकार की लोग एक्टिविटी करते हैं। आप भी मूवीज़ में देखा करते होंगे कि स्नो बेस्ड एडवेंचर एक्टिविटीज़ बहुत ही फेमस है। बर्फ़ पर जो भी भिन्न-भिन्न प्रकार की एडवेंचर संबंधी एक्टिविटी की जा रही हैं वो सभी चीज़ें किसके कारण हो रहा है? Tourism resources यानी कि क्लाइमेट के कारण होता है। तो क्लाइमेट अच्छा होगा तब पर्यटक ज़्यादा आकर्षित होंगे उस पर्यटन स्थल पर घूमने के लिए। तो हिली एरिया जो है यहाँ का क्लाइमेट बहुत ही डिफरेंट होता है। किसी आम आपके जहाँ रहते हो, आपकी जो सिटी है वहाँ से बहुत ही डिफरेंट होता है। तो इस कारण मोस्टली पर्यटक ऐसी जगहों पर जाना पसंद करते हैं। इसमें लिखा है people travel to hill station during summer as the climate is cooler compare to plains. अब प्लेन्स वाले इलाकों से ये यहाँ का क्लाइमेट यानी हिल स्टेशंस का क्लाइमेट कूलर होता है, ठंडा होता है वो, और इस कारण ही, क्लाइमेट के कारण ही पर्यटक उस जगहों पर घूमना पसंद करते हैं। तो ये क्लाइमेट है आपका फर्स्ट पॉइंट Natural Resources का। इसके बाद हम आते हैं सियानिक ब्यूटी पर। सियानिक ब्यूटी, आप सीनरीज तो बनाते होगे, तो सीनरी जो बनाते हो उस सीनरी का कुछ एक ना एक मोटिव होता है, एक पॉइंट होता है जिसके कारण लोग आकर्षित हो जा रहे हैं, सीनरी देखकर आकर्षित हो जा रहे हैं। स्नो कैप्ड माउंटेन्स है, एग्रीकल्चरल लैंडस्केप्स है, और भी भिन्न भिन्न प्रकार की प्राकृतिक चीज़ें जो हैं जिसमें मानव का योगदान नहीं है, जिसे कि प्रकृति ने बनाया है और उस प्राकृतिक खूबसूरती को देखने के लिए पर्यटक जा रहे हैं, इसे हम सियानिक ब्यूटी कहते हैं। वो नेचुरल एरिया होता है। ये लिखा है the overall pleasing and beautiful view of natural area, प्राकृतिक जगहों की ब्यूटी देखने के लिए जो पर्यटक जा रहे हैं, सियानिक ब्यूटी देखकर आकर्षित हो जा रहे हैं, वो भी Tourism resources का एक प्रकार है सियानिक ब्यूटी। ठीक है, इसके बाद है लैंड फॉर्म्स। लैंड फॉर्म्स क्या होता है? Land forms it includes mountain area of elevated rugged territory. अब इसकी मैं आपको फ़ोटो दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा कि ये देखिए, ये है एरियाज ऑफ एलिवेटेड, और ये है रग्ड टेरेन। विभिन्न प्रकार के लैंड फॉर्म्स हैं, ये Tourism resources का एक पार्ट है। और लैंड फॉर्म्स जो है ये भी एक टूरिस्ट अट्रैक्शन है, जिस लैंड फॉर्म्स को देखने के लिए टूरिस्ट जाना पसंद कर रहे हैं उस प्राकृतिक स्थल पर पर्यटन करने के लिए। तो ये सभी उनके प्रकार थे, जिसमें कि एग्जाम्पल बताया है sloping hill lands, elevated plateau, low land plains. Next बारी आती है बीचेस एंड मरीन एरियाज़ की। ये भी प्रकृति ने बनाए हैं बीचेस। तो बीचेस को देखने के लिए भी जो पर्यटक आकर्षित होते हैं बीचेस पे जाकर भिन्न भिन्न प्रकार की Tourism संबंधी एक्टिविटीज़ किया कर रहे हैं, तो इन सभी चीज़ों को भी हम Natural Tourism resources कहते हैं। ये भी प्राकृतिक संसाधन है। तो इसमें कौन-कौन से आ रहे हैं इसको पहले पढ़ लेते हैं। Beaches and marine areas. A beach is a landform along the shoreline of an ocean, sea, lake और रिवर। ये सबको पता है कि समुद्र के किनारे को हम बीचेस कहते हैं, ठीक है। It usually consists of loose particles which are often composed of rocks such as sand, gravel, shingle, pebbles और cobble stones. अब इसकी फोटो देख लीजिए, देखिए सैंड है, ये है ग्रेवल, ये है शिंगल, ये है पेबल्स और ये है कॉबल स्टोन्स। तो ये सभी चीज़ों को देखने के लिए और ये भिन्न-भिन्न प्रकार की चीज़ें जो हैं ये बीचेस पर मिला करती हैं, ठीक है। तो आप बीचेस पे गए होगे, वहाँ पे चट्टानें भी होती हैं, रॉक्स भी होते हैं और ये ओशन भी हो सकता है, सी का किनारा हो सकता है, लेक हो सकती है। तो इन सभी चीज़ों को पर्यटक जा रहे हैं घूमने के लिए और ये प्राकृतिक संसाधन का एक उदाहरण है, एक प्रकार है। इसमें यहाँ पे दो फोटो दी गई हैं, एक साइड दिया गया है sunshine at Puri beach Odisha, ये ओडिशा का चित्र है, आप देख सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट साइड है पिकॉक पैंसी बटरफ्लाई, ये जो है फ्लोरा एंड फाउना का उदाहरण है, पिकॉक पैंसी बटरफ्लाई, ठीक है। इसके बाद अब हम फ्लोरा एंड फाउना पे आते हैं। फ्लोरा एंड फाउना मतलब वनस्पति और जीव, जहाँ वनस्पति भी है और जीव भी है, ये दोनों रह रहे हैं, ये सभी प्राकृतिक संसाधन का उदाहरण है, प्रकार है। इसे हम देख लेते हैं। Flora and fauna refer to plant and animal wild life. Wild life sanctuary पे आप जाते होगे, वहाँ पर भिन्न-भिन्न प्रकार की लोग वाइल्ड लाइफ, अ, एक्टिविटीज़ किया करते हैं, वहाँ पे एडवेंचर एक्टिविटीज़ भी लोग किया करते हैं, जीप सफारी भी किया करते हैं। तो ये सारी जो एक्टिविटीज़ हैं ये सभी किन चीज़ों को देखने के लिए किया जाता है? तो प्राकृतिक संसाधन है तो प्राकृतिक चीज़ों को देखने के लिए किया जा रहा है। तो इसका मुख्य उद्देश्य, मुख्य कारण है फ्लोरा एंड फाउना डेस्टिनेशन को एक्सप्लोर करना। The term is often used to refer to the indigenous plant and animal wildlife of a geographical region. जो भी भौगोलिक रीजन है उसे देखने के लिए, वाइल्ड लाइफ एनिमल्स को देखने के लिए लोग उस पर्यटन स्थल पर जाते हैं, सीनरीज देखने के लिए जाते हैं, जंगली जानवरों को देखने के लिए जाते हैं, जीप सफारी में जाते हैं। तो ये सारी जो भी एक्टिविटी हैं ये किस वजह से हो रहा है, इसका मुख्य कारण क्या है? Natural tourism resources, प्राकृतिक संसाधन को देखने के लिए उसकी मदद से इस पर्यटन स्थलों को बढ़ावा मिल रहा है और वही उसका महत्वपूर्ण अंग है। इसके बाद बच्चों नेक्स्ट पॉइंट है स्पेशल इन्वायरमेंटल फीचर्स। इस फिगर में आप देख लोगे बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा कि जो भी स्पेशल इन्वायरमेंटल फीचर हैं वो क्या हैं। मैं आपको कुछ फ़ोटोज़ भी दिखा दूंगा ताकि आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाए कि एक्चुअल में ये क्या चीज़ हैं, कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं स्पेशल इन्वायरमेंटल फीचर में। इसके एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख सकते हो। Special environmental features such as high mountains, पर्वत हो जाएंगे, अनयूजुअल जियोग्राफिकल फॉर्मेशन, कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं बच्चों जो आपने आज तक नहीं देखी होंगी, तो ये सारी इन फोटोज़ में मिल जाएंगी आपको। और ऐसे भी कुछ पर्यटन स्थल हैं जो बहुत ही डिफरेंट है दूसरे पर्यटन स्थलों से और वो प्रकृति के द्वारा बनाए गए हैं, उसको देखने के लिए पर्यटक जाते हैं। और वो सारी भौगोलिक रीज़न से, ऐसा भौगोलिक रीज़न है उस पर्यटन स्थल का जिसके कारण पर्यटक अट्रैक्ट हो जाते हैं उस पर्यटन स्थल पर जाने के लिए। तो वो सभी अनयूजुअल जियोग्राफिकल फॉर्मेशन है, उसको हम स्लाइड शो के माध्यम से आपको दिखाएंगे, दो तीन दिखा देंगे आप ताकि देख लोगे, समझ जाओगे। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं केव्स। भिन्न भिन्न प्रकार की गुफाएं होती हैं बच्चों, उसके भी कई टाइप्स हैं। तो गुफाएं जो हैं उसके बारे में बताएंगे। ग्लेशियर्स क्या होता है, ग्लेशियर्स जो भी भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं, hot springs and mild forms of volcanic activity. अब जहाँ से आपके लावा निकलता है, जो ऐसे एरिया होते हैं वहाँ पे लावा ट्यूब भी होती है, उस गुफा में भी लोग जाते हैं पर्यटक और उसके अंदर जाके देखते हैं, प्राकृतिक चीज़ें हैं जो उसे जाके देखते हैं, तो वो भी पर्यटन स्थल हो जाता है। इसे हम स्पेशल इन्वायरमेंटल फीचर्स के नाम से जानते हैं।
ठीक है, तो ये प्राकृतिक संसाधन है। इसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, पार्क्स एंड कंजर्वेशन एरियाज़। अब पार्क्स एंड कंजर्वेशन एरियाज़ में आएंगे national park, wild life sanctuary, इन्हें देखने के लिए पर्यटक जा रहे हैं, घूम रहे हैं। ये सभी Natural Tourism Resources हैं, प्रकृति के द्वारा बनाए गए हैं, वनस्पति और जीव का भी इसमें योगदान है, वो भी है यहाँ पे। तो इसे हम नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी Tourism Resources का एक प्रकार बताएंगे और वो प्रकार है Natural Resources का। इसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं Cultural Resources, यानी सांस्कृतिक संसाधन। संस्कृति, संस्कृति किसने बनाई है? मानव ने बनाई है। मानव ने भिन्न भिन्न प्रकार की संस्कृति बनाई है और वो कल्चर, ट्रेडिशन, इन सभी चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। यही एक किसी भी कल्चर की अलग अलग प्रकार की यूनिक क्वालिटी होती है, उस क्वालिटी को भिन्न भिन्न प्रकार से डिस्क्राइब किया गया है, बताया गया है कि जो संस्कृति है, लोगों के कपड़े, पहनावे, खान पान, ये सभी डिफरेंट होता है। गुजराती, मराठी और हमारे भारत में कितने भिन्न भिन्न प्रकार के कल्चर्स हैं, तो उन कल्चर्स के कारण उस पर्यटन स्थल का एक अलग ही कॉम्बिनेशन मिल रहा है, जिसके कारण Tourism Resources जो हैं उसमें Tourism Resources के जो प्रकार हैं उसमें Cultural Resources भी आ रहा है। इसके बाद Cultural Resources के कुछ पॉइंट्स हैं, इसे यहाँ पे दर्शाए गए हैं, आप देख सकते हो, archaeological, historical and cultural sites. पुरातात्विक चीज़ें जो हैं, इतिहास में जो चीज़ें लिखी गई हैं और जो भिन्न भिन्न प्रकार के कल्चरल यानी सांस्कृतिक साइट्स हैं, उसके कारण पर्यटन स्थल की डिमांड बढ़ रही है और वो संसाधन है जिस संसाधन की मदद से पर्यटन स्थल पर पर्यटक घूमने के लिए जाते हैं, वो सारी चीज़ों को यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है। इसमें बताया गया है archaeological site is a place और a group of physical site in which evidence of past activity is preserved. पुराने ज़माने की जो भी चीज़ें हैं उन्हें प्रिजर्व करके रखा गया है लंबे समय अंतराल के लिए। खूब पुराने टाइम में जो भी चीज़ें यूज़ हो रही थी उस वक्त के टाइम लोगों को आकर्षण होता है कि म्यूज़ियम में चीज़ें रखी होती हैं। अब उस टाइम में लोग जब देखते हैं तो उनको बहुत आश्चर्य होता है कि ये ऐसे चीज़ कैसे हो सकती है, कितनी डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट चीज़ें लोग बना लेते थे पुराने ज़माने में, कितनी डिफ़िकल्ट प्रकार से नक्काशियाँ कर लेते थे पत्थरों पर और डिफ़िकल्ट टाइप से वो संगमरमर के पत्थरों पर लोग नक्काशियाँ कर लेते थे। तो वो सारी चीज़ें जो होती थी उस वक्त के टाइम, जो औजार यूज़ होते थे पुराने ज़माने में, जो भाले यूज़ होते थे, जो धनुष यूज़ होता था, वो सारी चीज़ें जो हैं ये सभी इतिहास है। तो उस वक्त के टाइम उन सारी चीज़ों को प्रिजर्व करके रखा गया है जो पुराने ज़माने की पास्ट एक्टिविटी से संबंधित है। हिस्टोरिकल साइट जो इतिहास है, ऐतिहासिक पर्यटन स्थल जो हैं वहाँ पे जो भी भिन्न भिन्न प्रकार के पॉलिटिकल है, मिलिट्री और social history have been preserved. अब यहाँ पे क्या क्या चीज़ें प्रिजर्व की जा रही हैं, ऐतिहासिक चीज़ें जो इतिहास बना रखे हैं, भिन्न भिन्न प्रकार के बाबर, औरंगज़ेब, मुग़ल एम्परर्स जो आए थे हमारे भारत में, तो उन लोगों का जो शासनकाल चला उस वक्त के टाइम जो भिन्न भिन्न प्रकार के महाराजा हुआ करते थे, उनके बड़े बड़े फोर्ट हुआ करते थे, राजकिले हुआ करते थे, और वो बड़े बड़े तीर धनुष और भिन्न भिन्न प्रकार के भाले और गदा का उपयोग किया करते थे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इसे भी प्रिजर्व करके रखा गया है और ये म्यूज़ियम में रखा हुआ है। ये सारी चीज़ें देख के पर्यटक लोग बहुत ही उत्साहित होते हैं। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा पर्यटन संसाधन है जिसकी मदद से पर्यटन स्थल की डिमांड बढ़ रही है। Historical site can also be defined as any building, landscape site और structure that is of local, regional और नेशनल सिग्निफिकेंस। अब जो भी पर्यटन स्ट्रक्चर है, लैंडस्केप साइट है, जो बिल्डिंग है, बिल्डिंग क्या हो जाएगी? बिल्डिंग हो जाएगी आपका किला, राज किले। अब यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है कि सफदरगंज टॉम दिल्ली। अब ये देखो, पहले के टाइम पे इतनी बढ़िया तरह से बनाया गया है सफदरगंज टॉम को, गुंबद बनाए गए हैं, एकदम बारीक नक्काशी की गई है। ये सारी चीज़ें आज के टाइम पर भी बहुत ही डिफ़िकल्ट है, लोग बहुत ही सोच में लग जाते हैं कि ये सारी चीज़ें कैसे बनाई गई हैं। तो इसलिए पुराने ज़माने की जो भी चीज़ें हैं, अब दूसरे साइड देख सकते हो कन्याकुमारी में विवेकानंद रॉक है, ये कितना अच्छा व्यू दिखाई दे रहा है आपको। तो ये सारी चीज़ें लोग देखकर आकर्षित हो रहे हैं और ये पुराने ज़माने में इतना डिफ़िकल्ट उस वक्त हुआ करता था। उस वक्त न तो ट्रेन हुआ करती थी, न तो बड़े बड़े जो विमान होते हैं, जो वायुयान होते हैं, जिसकी मदद से हम लोग एक स्थान से दूसरे स्थान कोई भी बड़े बड़े चीज़ें पार्सल कर सकते हैं, तो वो पुराने ज़माने में नहीं हुआ करती थी। वो नावों के ज़रिए और बहुत ही टाइम लग जाता था, पाँच महीने छः महीने लग जाते थे कोई सामान एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने में। और ये इतने बड़े बड़े पत्थर चट्टान हैं, उसको बना के नक्काशियाँ की जा रही हैं, तो वो सारी चीज़ें बहुत ही डिफरेंट चीज़ हैं जो कि आज के युग में भी लोगों को आश्चर्य होता है कि आखिर कैसे बना दिया गया ये सारी चीज़ें। वो ऐतिहासिक साइट हैं, वो इतिहास हो चुका है अब। इसके बाद देखते हैं cultural sites are the site where cultural event can be organised. Example Pragati Maidan New Delhi. Pragati Maidan में कई प्रकार की Cultural यानी सांस्कृतिक संबंधी चीज़ों को लोग सेल भी करते हैं और भिन्न भिन्न प्रकार के इवेंट भी हुआ करते हैं, सांस्कृतिक इवेंट हुआ करते हैं, उसमें नृत्य होता है, कला होती है, संगीत होता है। इन सभी चीज़ों का ये सभी चीज़ों का एक तरह से कह सकते हो आप स्टेज शो हो रहा है और वहाँ पे सभी लोग देख रहे हैं, कल्चर संस्कृति को देख रहे हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर पर्यटन संबंधी एक्टिविटी हो रही है और बढ़ावा मिल रहा है। तो ये था आपका, क्या देख रहे थे आप, भिन्न भिन्न प्रकार के Cultural resources, ठीक है। तो Cultural resources के आपने टाइप्स देख लिए। अब Cultural के बाद आता है आर्ट्स यानी कला। अब कला का होना ज़रूरी है। जो भिन्न भिन्न प्रकार की कलाएं हैं उसमें क्या क्या आता है, it includes the performing art forms like dance, music, drama and fine arts of painting and sculpturing. अब जो भिन्न भिन्न प्रकार की लोग मूर्तियाँ बनाते हैं, पेंटिंग बनाते हैं, डांस, म्यूज़िक, ड्रामा, भिन्न भिन्न प्रकार की चीज़ों में एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं, भाग लेते हैं और उन एक्टिविटीज़ को देखने के लिए टूरिस्ट लोग जाया करते हैं। तो इन सभी चीज़ों को हम आर्ट कहते हैं यानी कला। ये एक प्रकार की कला है जो कि बहुत ही भिन्न है दूसरी कलाओं से। इसमें क्या है, हैंडीक्राफ्ट, हाथ के बनाए, हाथ के द्वारा बनाई गई चीज़ें जो हैं उनको हम हैंडीक्राफ्ट कहते हैं। इसमें भिन्न भिन्न प्रकार के ऑब्जेक्ट्स हैं, आर्टिकल हैं फॉर डेली यूज़ और decoration crafted by skill hand. ये सारी चीज़ें बेची जाती हैं शॉपिंग में, तो पर्यटक जो होते हैं इन सभी चीज़ों को ख़रीदा करते हैं। तो इसमें आप यहाँ पे देख सकते हो हैंड क्राफ्ट बैग, ये हाथ के द्वारा बनाए गए बैग्स हैं, इसे सेल किए जाते हैं फॉरेन टूरिस्ट्स को। और इसके बाद नेक्स्ट साइड देख सकते हो हैंडीक्राफ्ट्स ऑफ सोवेनियर्स, ये भिन्न भिन्न प्रकार के जो भी संस्कृति और कल्चर को डिनोट कर रहे हैं, ये भी मोस्टली लोग खरीदते हैं टूरिस्ट लोग। तो ये चीज़ें जो हैं ये आकर्षण है और ये Tourism resources जो हैं उनका प्रकार है और ये Cultural resources जो हैं इनका सेकंड प्रकार है आर्ट्स, ठीक है। इसके बाद कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस देख सकते हो आप, जो भिन्न भिन्न प्रकार के रीति रिवाज हैं उसमें भिन्न भिन्न प्रकार के रीति जो हैं इन सभी चीज़ों को डिनोट किया गया है, जो कि हमारे पूर्वजों के द्वारा बनाए गए हैं रीति रिवाज, उस हमारा कपड़े जो हमारे पहनावे हैं उन चीज़ों को आप देख सकते हो। और हमारे जो खान पान है भिन्न भिन्न प्रकार के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हम लोग के कुजिन्स हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट पर्यटन स्थलों पर जाएंगे लोग तो भिन्न भिन्न प्रकार के कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस मिले। तो जी हाँ बच्चों, कस्टम्स एंड ट्रेडिशन से संबंधित जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं जो भारत में यहाँ के रहने वाले लोग कर रहे हैं, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण है। वो सारी चीज़ों को यहाँ पे दर्शाया गया है। यहाँ पे लिखा गया है कि some popular customs and traditions of India are taking off shoes before entering the temple. आप कभी भी मंदिर जाते हो तो जूते उतार के जाते हो, ये कल्चर और ट्रेडिशन है, आपकी संस्कृति है। ये सारी चीज़ें हमें अपने पूर्वजों से मिली हैं और वो हमारे माँ बाप के द्वारा सिखाया गया है। वो सारी चीज़ें जो हैं ये कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस के प्रकार हैं। उदाहरण हैं ग्रीटिंग्स, लोगों से फर्स्ट टाइम मिलें और उन्हें विश करें, ये सारी चीज़ें। Bidding farewell with folded hands, that is doing namaskar.
लोगों से प्रथम बार मिलते हैं, नमस्कार करते हैं और उन्हें एक ये सारी चीज़ें जो है ये एक महत्वपूर्ण उदाहरण है कस्टम्स और ट्रेडिशंस को डिनोट करने का। ये भिन्न भिन्न जगहों पर भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं। सभी लोगों का एक अलग अलग kind of sense of humour और sense of you know different different places के अकॉर्डिंग वो अपने रीति रिवाज को दर्शाते हैं। तो भारत में जो रीति रिवाज है वो यहाँ पे दर्शाया गया है। Putting bindi by young girls, bindi लगाया करती हैं औरतें। तो बच्चों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि औरतें जो हैं वो बिंदी लगाया करती हैं और दोनों आईब्रो के मिडिल में जो बिंदी लगा रही हैं वो मैरिड वुमेन लगाती हैं। ये स्पेशलिटी है कल्चर्स और ट्रेडिशन की। ये भारत में रहने वाले जो भी पर्सन हैं, लोकलाइड लोग हैं, ये सारी चीज़ें वो जानते हैं। तो इसलिए ये भी Tourism resources का एक प्रकार है। इसके बाद बच्चों और कुछ पॉइंट देख लेते हैं। ये वाला मैंने वैसे मैंने कवर करा दिया है, इसमें आपको डाउट नहीं होना चाहिए। इसमें एक और लाइन मैं आपको बता देना चाहता हूँ, a custom also called tradition, इसे ट्रेडिशन भी कहते हैं, is anything which lot of people do. Mostly लोग कर रहे हैं, जैसे भारत का एग्जांपल बताए तो भारत के मोस्टली लोग कर रहे हैं, कस्टम्स और ट्रेडिशंस को फॉलो कर रहे हैं, इसी कारण वो सारी संस्कृति और सभ्यता आज भी जानी जा रही है। जी हाँ, तो इसके बाद और देख लेते हैं, and have done for a long time, लंबे समय अंतराल से की जा रही हैं वो सारी चीज़ें और वो आज भी चली आ रही हैं, इसे हम कस्टम्स एंड ट्रेडिशन कहेंगे। ठीक है, customs is more about practices involved in day to day life of people. दिन प्रतिदिन जो भिन्न भिन्न प्रकार की कस्टम और ट्रेडिशन संबंधी एक्टिविटीज़ लोग कर रहे हैं उसे वो सारी चीज़ें तो प्रतिदिन उन चीज़ों को करने से ये सभी चीज़ें कस्टम्स और ट्रेडिशन में सम्मिलित हो गई हैं और लोग इन चीज़ों का महत्वपूर्ण रूप से अपने गतिविधियों में, कार्यों में किया कर रहे हैं। Customs and traditions, custom and tradition of India are very rich. आपको बहुत अच्छे से पता है भिन्न भिन्न प्रकार के कस्टम्स एंड ट्रेडिशन, जितने भी भिन्न भिन्न प्रकार के राज्य हैं वहाँ के कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस भिन्न भिन्न प्रकार के हैं और वो सारी चीज़ें सभी लोग यूज़ कर रहे हैं। भिन्न भिन्न प्रकार के धर्म हैं, जाति हैं, धर्म हैं, उन सभी चीज़ों के अलग अलग प्रकारों को आपको बहुत ही अच्छे से पता है। तो वो सभी चीज़ें जो भी प्रोसेस हैं, जितने धर्म हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, वो सभी कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस को डिनोट कर रहे हैं। ये वाला थर्ड पॉइंट था कस्टम्स एंड ट्रेडिशन। इसके बाद फोर्थ पॉइंट पे आते हैं इंटरेस्टिंग इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। भिन्न भिन्न प्रकार के ऐसे भी पर्यटन स्थल है जहां पर पर्यटक जाना पसंद करते हैं, उसकी स्पेशलिटी होती है कि वहां की इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ डिफरेंट होती है। वो इंटरेस्टिंग इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कौन कौन सी हैं? Activities area like tea and rubber plantation.
जो चाय के बागान हैं उन्हें देखने के लिए लोग उत्तराखंड में जाया करते हैं, उसकी फ़ोटो यहाँ पे बनी हुई है, देख सकते हो। उत्तराखंड में चाय के बागान हैं बड़े-बड़े और वहाँ से चाय की पत्ती का निर्माण होता है और अब्रॉड में भी भेजा जा रहा है चाय। आपको पता होना चाहिए कि अपने भारत से बहुत से चाय की पत्तियाँ जो हैं वो फॉरेन में भी जाती हैं। तो ये सारे टी गार्डन जो हैं इसे देखने के लिए फॉरेन से भी टूरिस्ट आते हैं। रबर प्लांटेशन भी होती है, जी हाँ, रबर प्लांटेशन पेड़ से रबर निकाला जाता है और रबर का उपयोग किया जाता है। आपको पता ही है बहुत अच्छे से कि रबर का कहाँ कहाँ उपयोग हो रहा है। तो रबर प्लांटेशन भी ऐसी पर्यटन स्थल है जिन्हें लोग देखने जा रहे हैं कि रबड़ का आखिर प्लांटेशन कैसे होता है। उसके कारण ये एक इंटरेस्टिंग इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होता है, हो जा रही है और इसे देखने के लिए पर्यटक उस पर्यटन स्थल पर घूमने जा रहे हैं। इसके बाद लिखा है use of working elephants in forest. अब जंगलों में जो हाथी हैं उनकी मदद से बड़े-बड़े पेड़ों को लोड किया जाता है और एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंचाया जा रहा है। इसे देखने के लिए भी कई पर्यटक जाना पसंद करते हैं, देखना पसंद करते हैं। तो वो सारी चीज़ें भी आपकी इंटरेस्टिंग इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में आ जाएंगी। इसके बाद एग्रीकल्चरल टेक्निक्स है, शिपिंग है, ये सारी चीज़ें भी इंटरेस्टिंग इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के उदाहरण हैं। एग्रीकल्चर यानी खेती सिंचाई जो चीज़ें की जा रही हैं उनके भी भिन्न-भिन्न प्रकार के टेक्निक्स हैं। उन टेक्निक्स को देखने के लिए भी कई लोग पर्यटन स्थल पर जाना पसंद कर रहे हैं। और शिपिंग यानी कि शिप के द्वारा लोग जाते हैं, उसे भी लोग देखना पसंद करते हैं। इंटरेस्टिंग अर्बन एरियाज, अर्बन यानी शहरी इलाके, ठीक है। तो शहरी इलाके जो हैं उस सिटीज़ को, उस जगह को देखने के लिए लोग जाना पसंद कर रहे हैं। Urban area can refer to town, cities and suburb. Most inhabitants of urban areas are non agricultural jobs. वहाँ पे खेती सिंचाई नहीं हो रही है, वो सिटी हाईटेक है। उस अर्बन एरिया के भिन्न भिन्न प्रकार की स्पेशलिटी है, हाई डिमांड है, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ है। ऐसी जगहों पर जो लोग जाना पसंद कर रहे हैं, वहाँ भिन्न भिन्न प्रकार के बड़ी बड़ी बिल्डिंग है, कॉमर्शियल बिल्डिंग है, होटल्स हैं, रिजॉर्ट्स हैं, रेस्टोरेंट हैं बड़े बड़े, और बढ़िया बढ़िया सर्विसेज वहाँ पे मिल रही है। तो लोग ऐसी लाइफस्टाइल को जीना चाहते हैं, तो उस जगहों पर भी कई लोग जाना पसंद कर रहे हैं, बहुत से टूरिस्ट जाना पसंद करते हैं। तो urban areas are very developed लिखा है।
विकसित देश, विकसित सिटी, विकसित शहर अर्बन एरियाज में आने आ जाएंगे। Meaning there are density of human structure such as houses, commercial buildings, ये सारी चीज़ें वहाँ पर प्रतिदिन मोस्टली टूरिस्ट ऐसी जगहों पर जाना पसंद कर रहे हैं, इंटरेस्टिंग अर्बन एरियाज़ में जाना पसंद करते हैं। इधर आपको फ़ोटो भी दी है अपने न्यू दिल्ली की, पेडेस्ट्रियन ब्रिज है, आप देख सकते हो। यहाँ पे मोस्टली पर्यटक जाना पसंद करते हैं। चेन्नई सिटी की फ़ोटो है, मेट्रोपॉलिटन सिटी है जिसे लोग जाना पसंद करते हैं, देखने जाना पसंद करते हैं। यहाँ के भिन्न भिन्न पर्यटन स्थलों पर जाना पसंद करते हैं। और यहाँ पे रोड्स बहुत अच्छी हैं, ब्रिजेस बहुत अच्छे हैं, रेलवेज़ संबंधी सुविधाएं बहुत अच्छी मिल रही हैं। ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हैं, देख सकते हैं आप। शॉपिंग मॉल्स हैं, मेट्रो रेल हैं, आर इंटरेस्टिंग फीचर्स और are interesting features of urban setup. अब अर्बन एरियाज़ में शॉपिंग मॉल, मेट्रो रेल, ये सारी चीज़ें इनके एग्जाम्पल हैं जिसके कारण इस पर्यटन स्थल पर लोग जाना पसंद करते हैं क्योंकि ये मेट्रोपॉलिटन सिटी है। इसके साथ ही बच्चों आज का सेशन हम यहीं ख़त्म करते हैं। आपके लिए अब न्यू सेशन को ही लेके आएंगे। क्लास नाइन्थ का ये टॉपिक था और नाइन्थ से संबंधित जो भी प्रॉब्लम आती है बच्चों आप मुझे बता सकते हैं। Thank you.